हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग इस क्लास में प्रोज का lesson number one, a girl with the basket पढ़ेंगे, जिसके writer mister William C Douglas America के सुप्रीम कोर्ट के जज रहे हैं। इस लेसन में वो हमें बता रहे हैं अपनी उस एक यात्रा के बारे में जो उन्होंने नई दिल्ली से रानीखेत उत्तर भारत तक की की। आइए अब इसे एक्सप्लेन करते हैं। I had left New Delhi for the Himalayas. Writer बता रहे हैं कि उन्होंने नई दिल्ली से हिमालयाज तक के लिए निकले। I was going as far as Bareilly by train. Bareilly तक यात्रा उन्होंने ट्रेन के द्वारा की और उसके बाद की यात्रा उन्होंने बरेली से रानीखेत तक कार के द्वारा की। Ranikhet an old British army hill station, एक पुराना एक हिल स्टेशन है, लोकेटेड जो स्थित था on a six thousand foot ridge, समुद्र तल से 6000 फुट की ऊंचाई पर, opposite a 120 mile stretch at snow covered Himalayas. इसके दूसरी ओर 120 मील तक बिखरा हुआ बर्फ से ढका हुआ Himalaya. The train was slow, train बहुत ही स्लो चलने वाली पैसेंजर ट्रेन रही होगी। And it stopped at all the way stations. जिस तरह हमारे यहाँ पैसेंजर ट्रेन्स हर छोटे बड़े स्टेशन पर रुकती हैं, वैसी ही ट्रेन में मिस्टर विलियम सी डगलस की यात्रा थी जो हर स्टेशन पर रुक रही थी। At every stop I swung open, her stop पर स्टेशन पर वो बाहर निकलते थे। The door of my compartment, अपने कंपार्टमेंट का दरवाज़ा खोलकर, एंड वॉक द प्लेटफॉर्म, और टहलते हुए प्लेटफॉर्म तक जाते थे। The platforms were packed with people, Sikhs, Muslims, Hindus, soldiers, merchants, priests, porters, beggars, hawkers. इसमें ये भी दिखाया जा रहा है कि भारत विभिन्नताओं का देश है और इसी तरह से उस प्लेटफॉर्म पर भी भारत के अलग-अलग समुदाय, अलग-अलग तरह के लोग उसे दिखाई दिए, जिसमें सिख थे, मुस्लिम थे, हिंदू थे, व्यापारी थे, सिपाही थे, पुजारी थे, कुली थे और भीख मांगने वाले भी थे और अपना सामान बेचने वाले लोग भी थे। Almost everyone was barefoot, लगभग हर आदमी नंगे पैर था, and dressed in loose white garments, और हर ढीले ढाले कपड़े पहना था सफ़ेद कलर के। I would ask at least three people before I could find one who spoke English. Writer यहाँ पर ये बताना चाह रहे हैं कि जब वो तीन लोगों से बात करते थे तब जाकर उन्हें एक ऐसा आदमी मिलता था जो इंग्लिश समझ पाता था या शायद बोल पाता था। We would talk world affairs, किसके बारे में बातें कर रहे थे वो? दुनिया के बड़े-बड़ी समस्याओं के बारे में, टॉपिक्स के बारे में। And every major topic of the day, The news of the day produce. और उस दिन की खबरों में जो भी हेडलाइंस रही होंगी उस टाइम जो हो रहा होगा आसपास की गतिविधियाँ देश में, उसके बारे में भी राइटर उनसे बात कर रहा था। In this way I was trying to get a feel of the pulse of the nation. इस तरह से राइटर राष्ट्र की नब्ज जानने की कोशिश कर रहा था, पल्स ले रहा था कि देश में कैसा क्या हो रहा है। Checking opinions against official attitude and reports. और इसके साथ साथ ही देश में जो ऑफिशियल जो गतिविधियां थीं, लोगों की क्या राय थी, देश आज़ाद हुआ था तुरंत ही, उस समय गवर्नमेंट कैसा काम कर रही थी, इसके बारे में लोगों के कैसे रिमार्क्स रहे होंगे, राइटर कहीं ना कहीं ये भी जानने की कोशिश कर रहा था। The route of the, the route lay through one of the richest of India's agriculture areas. ये जो रा-, रास्ता था ये भारत का सबसे समृद्ध एरिया है कृषि का। This was the plain of the upper Ganga river. ये उत्तर का इलाका है गंगा नदी के पास का, हमने शायद पढ़ा होगा उत्तर का विशाल मैदान। A thousand feet above sea level but tropical. ये क्षेत्र समुद्र तट से तल से लगभग 1000 फीट की ऊंचाई पर है, लेकिन उष्ण है, गर्म है। The Ganga was brown silt swollen with flood waters. Ganga का रंग उस समय भूरा मटमैला था, बाढ़ का समय रहा होगा या बारिश का समय रहा होगा जिसमें गंगा में पानी ज़्यादा होता है। Its overflow inundating thousands of acres of rice. और लगभग हज़ारों एकड़ का जो क्षेत्र था जिसमें धान की फसल लगी हुई थी, जिसमें पानी दिखाई दे रहा था। To the north were jungles, great expanses of grass higher than a man's head and unbroken except for an occasional clump of trees, the home of tigers, elephants, pythons and cobras. उत्तर का क्षेत्र जंगलों के लिए भी बड़ा मशहूर है। इसमें बहुत ऊंची ऊंची घास दिखाई दे रही थी, आदमी के सर से भी ऊंची, और उस घने जंगलों में कहीं ना कहीं टाइगर्स, एलिफेंट्स, चीते, हाथी, अजगर और कोबराओं जैसे सांपों के घर भी थे। Everywhere else there was flat land running to the horizon. चारों ओर दूर तक ज़मीन ही दिखाई दे रही थी, क्षितिज तक। But dotted here and there by the sacred banyan trees और by rows of pakar trees. यहाँ वहाँ कहीं कहीं पवित्र बरगद के पेड़ या पीपल के पेड़ दिखाई दे रहे थे। Shaped like elms and having thick twisted trunks, मोटे मोटे तने वाले बड़े बड़े पेड़। Hot humid air was moving to moving in from the south west.
दक्षिण पश्चिम से हवा चल रही थी, ह्यूमिड एयर जिसमें नमी थी। Monkeys, some of them mothers with babies clinging to them and riding underneath swing of trees of the station looking for food. बंदर दिखाई रहे थे जिनमें मदर मंकीज भी थी, वो बंदर जो माँ भी हैं अपने छोटे-छोटे बच्चों को चिपकाए हुए स्टेशन पे इधर उधर टहल रही थी खाने की तलाश में। The villages we passed had walls made of mud mixed with water and cow dung. गांव में घर दिखाई दे रहे थे मिट्टी के बने हुए या गाय के गोबर का इस्तेमाल करके उनमें पुताई की जाती है या बनाए जाते हैं ऐसे भी। Their peaked roofs were thatched, bundle of grass tied to bamboo poles stretches across the rafters. और उनकी छतों पर बांस से बनाए हुए ढांचों पर घास से बनाए छप्पर भी थे। This day the pumpkin vines that grew over them were in bloom, trailing streaks of yellow over drab walls. और मोटी-मोटी दीवारों पर, छप्परों पर कद्दू की बेलें, लौकी की बेलें भी दिखाई दे रही थीं। इसमें कहीं ना कहीं ये दिखाया जा रहा है कि भारत का जो गांव है वो कच्चे मकानों का बना हुआ था, जहाँ गरीबी थी, छप्पर पड़े हुए थे और लोग रह रहे थे। At one station my routine of talking with the people was interrupted. एक स्टेशन पर लोगों से राइटर का बात करने का जो सिलसिला था वो रुका। As soon as I alighted, जैसे ही राइटर उतरा उस स्टेशन पर, a group of young children gathered around me. एक छोटे-छोटे बच्चों के ग्रुप ने, समूह ने राइटर को चारों ओर से घेर लिया। दे वर सेलिंग baskets, वे टोकरियां बेच रहे थे, हैंड वुवन हाथ की बुनी हुई, रीड baskets घास की, with simple designs and patterns, बड़े साधारण तरीके से, बड़े अच्छे तरीके से, अलग-अलग ढंगों से, नमूनों से बनाए हुए, अम, टोकरियां और, और भी कई सामान रहे होंगे। They held the baskets high, इन टोकरियों को वो हवा में ऊपर उठाए हुए थे। शाउटिंग वर्ड्स, कुछ शब्द बोल रहे थे, चीख रहे थे। I did not know, writer जानता नहीं था, but conveying unmistakably their desire, writer उनकी भाषा को नहीं समझ रहा था, लेकिन उनकी भावनाओं को समझ रहा था कि ये लोग अपनी टोकरियां, अपना सामान राइटर को बेचना चाहते थे। These were refugee children, ये बच्चे शरणार्थी थे। When partition between India and Pakistan was decreed, आज़ादी के बाद 1947 में जब देश का बंटवारा हुआ भारत और पाकिस्तान दो अलग अलग देश हुए। उस बंटवारे के बाद पाकिस्तान से बहुत से लोग हिंदुस्तान आए। Hundreds of thousands of people pulled up their roots, हज़ारों लाखों लोगों को जड़ों से उखाड़ दिया गया एंड चेंज their residencies, और उन्हें अपने घरों को बदलना पड़ा। Nine million people left Pakistan, ऐसा अनुमान है कि लगभग नब्बे लाख लोगों ने पाकिस्तान छोड़ा and came to India, Bharat आए। Driven by the fear of religious fanaticism, धार्मिक उन्माद के चलते वो वहाँ से आए या उन्हें वहाँ से भगाया गया। दे वर पुअर पीपल, बहुत गरीब लोग थे टू स्टार्ट विद, जब उन्होंने अपना जीवन शुरू किया। They were poorer as they begin their long trek, लेकिन इतनी लंबी ज़िंदगी के रास्ते में वो गरीब से गरीब तर होते चले गए। For all they could carry was a bit of food, क्योंकि सिर्फ थोड़ा सा खाना ला सके थे, एंड अ फ्यू बिलोंगिंग्स, और कुछ ज़रूरत की चीज़ें लेकर वहाँ से आए होंगे। अपना घर, अपनी ज़मीन, अपना बहुत कुछ वहाँ छोड़कर आए होंगे और वहाँ से चलते हुए जो कुछ भी उनके हाथ में था या ला सकते थे वो लाए होंगे, इसलिए उनकी गरीबी लगातार बढ़ रही थी। Soon they were out of food, इसीलिए जल्दी ही उनका खाना ख़त्म हो गया। A few days after they started, कुछ दिनों बाद उन्होंने जगह जगह पर गिरना शुरू कर दिया। They begin to fall by the way side, सड़क के दोनों ओर, from the weakness of hunger, भूख की वजह से, कमजोरी की वजह से, एंड डाइड, और वो मरने लगे, वेयर they fall, जहाँ वो गिरते थे। बाकी का बचा हुआ लेसन हम अगले वीडियो में देखेंगे, क्योंकि वीडियो का टाइम बहुत ज़्यादा होता जा रहा है और बाकी का जो लगभग आधा लेसन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Thank you very much.